बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए अध्याय-1 कैसे, कब और कहां के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न लेके आए हैं, जो आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके 10 अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे। इसलिए हम प्रत्येक अध्याय के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को अलग-अलग अध्याय में आपको अलग-अलग वीडियो में बताएंगे। आज हम आपके लिए अध्याय-1 कैसे, कब और कहां के वस्तुनिष्ठ प्रश्न लेके आए हैं। चलिए देखते हैं इसके क्या है। सही विकल्प का चयन कीजिए। आपको यहाँ पे सही विकल्प का चयन करना है। चार विकल्प दिए रहेंगे, चार विकल्प में से आपको सही आंसर चुनना है। चलिए इसका पहला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 1 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा जेम्स रे-, रेनेल को भारत का मानचित्र बनाने के लिए नियुक्त किया गया? निम्नलिखित में से मीन्स इसमें चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन दिया है ए नंबर लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा, बी नंबर रॉबर्ट क्वाइन द्वारा, सी नंबर जॉर्ज एटली द्वारा और डी नंबर लॉर्ड लिटन द्वारा। तो बताइए सही आंसर इसका क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर रॉबर्ट क्वाइन द्वारा। इसके बाद सेकंड नंबर का प्रश्न देखिए, भारत का आखिरी वायसराय कौन था? प्रश्न क्या है, भारत का आखिरी वायसराय कौन था? तो A number Lytton, B number wire Warren Hastings, C number Wellesley और डी नंबर लॉर्ड माउंटबेटन। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए। चलिए चार ऑप्शन में से सोचिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर लॉर्ड माउंटबेटन। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 3। प्रश्न नंबर 3 में क्या दिया है, पढ़िए। जेम्स मिल द्वारा लिखित पुस्तक का नाम है। प्रश्न क्या है, जेम्स मिल ने मिल द्वारा पुस्तक का नाम, जेम्स मिल द्वारा लिखित पुस्तक का नाम। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए, A history of British India, B number history of England, C number discovery of India और D number history of Scotland. चलिए बताइए, चार ऑप्शन दिए आपके, चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा A number, a history of British India. James Mill द्वारा लिखित पुस्तक का नाम तो क्या है, a history of British India. Next question देखिए, question number fourth. Question number fourth में क्या कह रहा है, जेम्स मिल ने भारत के इतिहास को किस काल में विभाजित किया? प्रश्न क्या फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, जेम्स मिल ने भारत के इतिहास को किस काल खंड में विभाजित किया? चार ऑप्शन दिए हैं, Hindu, A number Hindu, B number Muslim, C number British और डी नंबर उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी मीन्स हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश तीनों यानी का, कालखंड में विभाजित किया था। जेम्स मिल ने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश कालखंड में विभाजित किया है। इस प्रकार प्रश्न नंबर 4 यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 5। प्रश्न नंबर 5 में क्या दिया है, चलिए देखिए।
भारत में अंग्रेजी शासन के काल को किस नाम से जाना जाता है? प्रश्न क्या है? प्रश्न नंबर पाँच, भारत में अंग्रेजी शासन के काल को किस नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन दिए, ए नंबर औपनिवेशिक युग, बी नंबर प्राचीन युग, सी नंबर मध्य युग और डी नंबर आधुनिक युग। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर औपनिवेशिक युग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, अधिकृत रिकॉर्ड से, प्रश्न नंबर छः क्या कह रहा है? अधिकृत रिकॉर्ड से किसके बारे में जानकारी मिलती है? प्रश्न क्या है? अधि, अधिकृत रिकॉर्ड से किसके बारे में जानकारी मिलती है? चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए सरकारी अफसरों की सोच, आम जनता की सोच, आम जनता की कठिनाइयाँ, उपरोक्त सभी। बताइए सही आंसर क्या होगा इसका? इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर सरकारी अफसरों की सोच। अधिकृत रिकॉर्ड से किसके बारे में जानकारी मिलती है? तो इसका सही आंसर हो गया सरकारी अफसरों की सोच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number seventh. Question number seventh में क्या दिया है? राष्ट्रीय संग्रहालय क्या है? प्रश्न, राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभि अभिलेखागार स्थित हैं। यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, ए नंबर मुंबई में, बी नंबर अहमदाबाद में, सी नंबर कोलकाता में और डी नंबर नई दिल्ली में। बताइए सही आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सातवें का डी नंबर नई दिल्ली में। कहाँ पे राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभिलेखागार स्थित है? कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में। इसका डी नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। ब्रिटिश काल के महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए बनाए गए। प्रश्न क्या है? ब्रिटिश काल के महत्वपूर्ण दस्तावेजों, जो ब्रिटिश समय के महत्वपूर्ण दस्तावेज थे, को बचाकर रखने के लिए के लिए बनाए गए, क्या बनाए गए? ए नंबर, चार ऑप्शन दिए यहाँ पे, ए नंबर में दिया है अभिलेखागार, बी नंबर संग्रहालय, सी नंबर ए और बी दोनों और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर ए और बी दोनों। अभि अभिलेखागार भी बनवाए गए और संग्रहालय भी बनवाए गए। तो इसका आंसर सी नंबर का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या कह रहा है? संग्रहालय में, क्वेश्चन क्या है? संग्रहालय में किन वस्तुओं को प्रदर्शन के लिए रखा जाता है? जो संग्रहालय होता है उसमें किन वस्तुओं को प्रदर्शन के लिए रखा जाता है? यहाँ चार ऑप्शन दिए, बताइए। पुरानी, ए नंबर पुरानी मूर्तियाँ, बी नंबर हथियार, सी नंबर पुराने ऐतिहासिक सामान और डी नंबर उपरोक्त सभी। तो संग्रहालय में पुरानी मूर्तियाँ भी रखते हैं, हथियार भी रखते हैं और पुराने ऐतिहासिक सामान भी। तो ए बी सी तीन होता है, यानी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस है। अंग्रेजों ने अच्छे शासन के संचालन हेतु निम्नलिखित में से किस बात पर विशेष बल दिया?
देखिए यहाँ पे प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर दस आपका, अंग्रेजों ने अच्छे शासन के संचालन, अच्छा शासन चलाने के लिए, अच्छे शासन के संचालन हेतु निम्नलिखित में से किस बात पर विशेष बल दिया? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए, न्यायालय पर, सर्वेक्षण पर, शिक्षा प्रसार पर और चौथा नंबर दिया है आपका कठोर दंड पर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, सर्वेक्षण पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या दिया है? भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कब बनाया गया? प्रश्न क्या है? भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कब बनाया गया? तो इसका चार ऑप्शन दिए, ए नंबर 1920 के दशक में, बी नंबर 1930 के दशक में, सी नंबर 1940 के दशक में और डी नंबर 1950 के दशक में। बताइए इसमें सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ए नंबर 1920 दशक में। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार 1920 दशक में बनाया गया। नेक्स्ट प्रश्न है और अंतिम प्रश्न है इस अध्याय का, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रत्येक 10 वर्ष होने वाली जनसंख्या गिनती को क्या कहते हैं? प्रश्न क्या है? प्रत्येक 10 वर्ष के बाद होने वाली जनसंख्या की, यहाँ पे जनसंख्या की गिनती को क्या कहते हैं? यहाँ पे आपका आ जाएगा क्या कहते हैं, कहते हैं, कहते हैं छूट गया यहाँ पे, आप ध्यान दीजिएगा, कहते हैं। तो यहाँ पे आप जब नोट्स बनाएंगे अपने यहाँ पे तो इसे लिख लेंगे, कहते हैं। तो प्रश्न क्या बना? प्रत्येक दस वर्ष, प्रत्येक दस वर्ष के, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, दस वर्ष के, दस वर्ष के बाद, दस वर्ष के बाद होने वाली जनसंख्या की, यहाँ पे की छूटा है, आप ध्यान दीजिएगा, लिख लेंगे आप, जनसंख्या की गिनती को क्या कहते हैं। देखिए प्रश्न क्या बना, प्रत्येक दस वर्ष के बाद होने वाली जनसंख्या की गिनती को क्या कहते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन दिए हैं, सर्वेक्षण, जनगणना, मतगणना और उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर। प्रश्न क्या था, प्रत्येक दस वर्ष के बाद होने वाली जनसंख्या की गिनती को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर बी नंबर जनगणना कहते हैं। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दस, ओ सॉरी प्रश्न नंबर बारह यहाँ पे समाप्त हुआ। और हमारे चैनल का नाम क्या है, ideal Dev Classes. बच्चों आपको हमने जो अध्याय एक के क्या बताया यहाँ पे, अध्याय एक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न बताए। यदि आपको ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न समझ आए हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए। और आपको बता दें हम इसी प्रकार अध्याय दो, अध्याय तीन और प्रत्येक अध्याय के वस्तुनिष्ठ प्रश्न अलग-अलग देंगे, उनके जो प्रश्नों के उत्तर बताएंगे जो एट गेट में भी आए हैं। एट गेट की पुस्तक का भी आपको अध्ययन करना है, क्योंकि आपको अधिक से अधिक प्रश्न किससे आएंगे, एट गेट अभ्यास पुस्तिका से। और विकल्प हमने वहीं से चुन के बनाए हैं क्योंकि विकल्प एट गेट अभ्यास पुस्तिका में नहीं है। ठीक है बच्चों।